हेलो नमस्कार and welcome back to my YouTube channel Narayani vlog में। और आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही खस्ता सी मठरी, जो कि आप चाय के साथ खा सकते हैं, सुबह शाम नाश्ते में खा सकते हैं, स्नैक्स की तरह खा सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। मैं यहाँ पे ले रही हूँ लगभग 250 ग्राम Maida, जिसको सबसे पहले तो मैं छान लूँगी ताकि उसमें जो भी गंदा होगा वो निकल जाए। Maida छानने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच Ajwain, जिसको कि मैं हाथ से क्रश करके इसमें डालूँगी। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच Jeera, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, उसके बाद आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ नमक और तीन बड़े चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ तेल। तेल डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल जो है वो हमने मैदे में अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि अगर इस तरीके का शेप बने तो इसका मतलब जो ऑयल है वो उसकी मात्रा बिल्कुल सही है। ये देखिए, अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करूँगी, एक साथ में नहीं डालूँगी वरना जो डो है वो गीला हो जाएगा। तो इसीलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ इसमें। और मठरी का जो आटा है वो हमें थोड़ा सा टाइट गूंदना होगा। अब जो डो है वो अच्छे से टाइट गूंद के तैयार हो गया है। तो अब मैं क्या करूँगी, पाँच मिनट के लिए मैं इसको ढक के छोड़ देती हूँ। और जब तक हमने डो को रेस्ट पे रखा है तब तक हम एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं जो हमें मठरी में लगाना होगा। तो एक चम्मच मैंने ले लिया है Maida, इसीलिए एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ घी। इसको हमें अच्छे से घोल लेना है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो इस तरीके की होनी चाहिए। देखिए, जैसे कंडेंस्ड मिल्क होता है बिल्कुल वैसे ही कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। पाँच मिनट हो चुके हैं तो अब एक बार डो को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसको एक बार फिर से मैं गूंद लेती हूँ। अब जो डो था उसकी मैं एक लंबी सी लोई बना लूँगी और लोई बनाने के बाद इसको मैं तीन हिस्सों में कट कर लूँगी। अब इन दो हिस्सों को मैं रख देती हूँ और एक हिस्से की मैं फिर से लोई बना लेती हूँ। लोई बनाने के बाद इसको प्लेटफॉर्म पे रख के मैं अच्छे से बेल लूँगी।
अब इसको हमें जितना पतला हो सके उतना पतला बेल लेना है। ज़रूरी नहीं है कि हमें इसको गोल आकार का ही करना है, इसको हम किसी भी शेप में बेल सकते हैं। बस हमें ये ध्यान रखना है कि इसको हमें बहुत ही ज़्यादा पतला बेल लेना है। तो अब मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसको कितना पतला रखा है। ये देखिए, इतना पतला मैंने इसको बेल लिया है। तो अब जो पेस्ट मैंने बनाया था Maida और घी को मिला के, उस पेस्ट को मैं इसमें थोड़ा सा डाल दूँगी और अपने हाथों से इसको सभी जगह में अच्छे से फैला दूँगी। अभी हमने सिर्फ एक चम्मच का ही बनाया था, एक चम्मच Maida और एक चम्मच घी मिला के। अगर आपको लगे कि पेस्ट कम हो गया है तो इसी तरीके से हम और भी पेस्ट इसका बना सकते हैं। पेस्ट मैंने सभी तरफ अच्छे से लगा दिया है। तो अब मैं एक तरफ से इसको रोल करना शुरू करूंगी और ये जो रोल हम कर रहे हैं इसको हमें बहुत ही टाइट करना है ताकि बीच में कोई भी गैप ना रहे। पूरा रोल करने के बाद एक बार मैं इसको इस तरीके से रोल कर लूँगी ताकि बीच में कोई भी गैप ना रह जाए। अब ये जो साइड साइड के कॉर्नर्स हैं उनको मैं काट के अलग से निकाल के रख लूँगी। फिर मैं इसके छोटे-छोटे पीस काट के रख दूँगी ताकि मठरी बनाने में हमें आसानी हो। तो इन सबके मैंने छोटे-छोटे पीसेस कट कर लिए हैं। अब मैं इन सभी पेड़ों को एक-एक करके हाथ से प्रेस कर दूंगी। ऐसा करने से ये जो पेड़े हैं वो बहुत ही जल्दी बेल जाएंगे, टाइम हमारा बच जाएगा। तो अब सभी पेड़ों को मैंने हाथों से प्रेस कर लिया है। अब मैं एक पेड़ा लेकर उसको बेल लूँगी और इसको भी हमें बहुत ही पतला बेलना है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसको कितना पतला बेला है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से बेलना है। अब जो पेस्ट हमने बनाया था मैदे और घी को मिला के, वो पेस्ट हम इसमें लगा देंगे। पेस्ट लगाने के बाद इसको हम एक बार फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर हम वही पेस्ट लगा देंगे। उसके बाद फिर से इसको एक बार फोल्ड करके इसको ट्रायंगल शेप का बना देंगे और उसके बाद इसको हम बेल लेंगे। इसको मैंने तिकोने शेप में बेल लिया है। अब मैं इसके दोनों ओर फोर्क से जो है छेद कर दूंगी। तो बाकी की मठरियाँ भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने मठरियों को बेल के तैयार कर लिया है और देखने में कितनी सुंदर सुंदर प्यारी प्यारी छोटी छोटी सी मठरियाँ लग रही है। और तेल जो है वो मैंने मीडियम आंच पे रख के गरम कर लिया है, ज़्यादा गरम नहीं करना है तेल को। उसके बाद एक एक करके मैं इसमें मठरियाँ डालना शुरू कर देती हूँ और जब ये मठरियाँ ऊपर आ जाए तैर के तो उसके बाद गैस की फ्लेम जो है मैं वो हल्की सी कम कर दूँगी।
अब देखिए सारी जो मठरियाँ हैं वो धीरे धीरे तैर के ऊपर आ गई हैं और इनका जो कलर है वो भी हल्का हल्का चेंज होने लग गया है। तो बस हमें क्या करना है कि इसको थोड़ी थोड़ी देर में हमें पलटते रहना है ताकि ये जल ना जाए।
गैस की फ्लेम को मैंने कम पे रखा हुआ है और थोड़ी थोड़ी देर में मैं इसको पलट रही हूँ ताकि दोनों तरफ से ये अच्छे से पक जाए और अंदर से भी अच्छे से पक जाए।
तो अब ये बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। बस इतना कलर हमें इसका करना है, इससे और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। तो अब मैं इसको निकाल लूँगी और बाकी की मठरियाँ भी हम इसी सेम प्रोसेस से बना लेंगे। तो लीजिए बनके तैयार है हमारी गर्मा गर्म प्यारी प्यारी सी छोटी छोटी सी मठरी, जो कि मैं आपको दिखाती हूँ कितनी लेयर्स वाली बनी है, परत वाली बनी है हमारी मठरी। दोनों तरफ से दिखाती हूँ मैं, ये देखिए। और मैं अब आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसी बनी है। ये देखिए कितनी क्रंची सी बनी है और अंदर से भी अच्छे से पक चुकी है। अब मैं आपको इसको तोड़ के दिखाऊंगी और ये देखिए कितना क्रंच है इसमें। तो आप भी आज ही बना के इसको ट्राई कीजिए और चाय के साथ एंजॉय कीजिए।
प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि मेरी नई नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे।